दिवाली पर हो गया सबसे बड़ा फैसला, 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी दीपावली। देश भर के प्रमुख ज्योतिषाचार्य, धर्मशास्त्री और संस्कृत विद्वानों ने धर्मसभा में लिया फैसला, कारण भी बताया, इसलिए 1 नवंबर को नहीं मनाना चाहिए दिवाली। दोस्तों, इस बार दिवाली की तारीख को लेकर असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि किस दिन दिवाली मनाएं, किस दिन नहीं। इसको लेकर देश के बड़े धर्माचार्यों ने धर्म सभा करके फैसला ले लिया है। राजस्थान के जयपुर में जुटे 100 से ज्यादा विद्वानों ने कहा कि 31 अक्टूबर को देश भर में दीपावली मनाई जाएगी। दीपावली की तारीख पर चल रहे असमंजस को लेकर मंगलवार को जयपुर के केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय के सभागार में दीपावली निर्णय विषय पर विशेष धर्म सभा आयोजित की गई। इसमें देश भर के प्रमुख ज्योतिषाचार्य, धर्मशास्त्री और संस्कृत विद्वान शामिल हुए। सभा के अध्यक्ष महाराजा संस्कृत कॉलेज के पूर्व प्राचार्य प्रोफेसर रामपाल शास्त्री ने कहा, सभी की सहमति से 31 अक्टूबर को दीपावली मनाने का निर्णय लिया गया है। इससे पहले सभा के संयोजक प्रोफेसर मोहनलाल शर्मा ने कहा, दीपावली को लेकर मतभेद चल रहा था। इसे लेकर विद्वानों को काफी कष्ट महसूस हुआ कि हमारे त्योहार पर ऐसा नहीं होना चाहिए। अखिल भारतीय विद्वत परिषद ने इस पर यह बैठक बुलाई। इससे दीपावली के दिन को लेकर स्पष्ट एक निर्णय आमजन तक जा सके। सभा में केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय निदेशक प्रोफेसर सुदेश शर्मा, जगतगुरु संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलपति professor Ramsevak Dubey, professor Arknath Chaudhary, professor Bhaskar Shrotriya, professor Ishwar Bhatt, professor Kailash Sharma सहित देश के करीब 100 प्रख्यात विद्वान शामिल हुए। सोमनाथ संस्कृत यूनिवर्सिटी गुजरात के पूर्व कुलपति प्रोफेसर अर्कनाथ चौधरी ने कहा, राजमार्तंड ग्रंथ में कहा गया है कि लक्ष्मी की पूजा सदैव उसी दिन करनी चाहिए जिस दिन कर्मकाल में तिथि की प्राप्ति होती हो। यह चतुर्दशी मिश्रित अमावस्या में करनी चाहिए, ऐसा व्यास, गर्ग आदि ऋषियों का कथन है। इस सिद्धांत से 31 अक्टूबर को ही दीपावली शास्त्र सम्मत होगी। सोमनाथ संस्कृत विवि गुजरात के पूर्व कुलपति प्रोफेसर अर्कनाथ चौधरी ने कहा, हमारे देश में त्योहार के तिथि का निर्धारण सूर्य सिद्धांत के आधार पर धर्मशास्त्री करते हैं। यह सालों पुरानी परंपरा है। उसके अनुसार कोई भ्रम कभी पैदा नहीं हुआ। इस बार भी दीपावली को लेकर कोई भ्रम नहीं था। इस पर विवाद दृक गणित, खगोलीय गणना करने की एक पारंपरिक पद्धति से तैयार करने वाले पंचांगों ने किया है। दृक गणित वालों ने पहले जन्माष्टमी पर 2 दिन वाला विवाद पैदा कर दिया।
अब दीपावली जैसे बड़े त्योहार पर भी लोगों को भ्रमित कर रहे हैं। इसमें नासा के गणितीय गणनाओं ने हमारे त्योहार को भ्रमित कर दिया। दोपहर दो बजे सभा शुरू हुई। सभा शुरू करते हुए संयोजक प्रोफेसर मोहनलाल शर्मा ने कहा, दीपावली को लेकर मतभेद चल रहा है। इसे लेकर विद्वानों को काफी कष्ट महसूस हुआ कि हमारे त्योहार पर ऐसा नहीं होना चाहिए। अखिल भारतीय विद्वत परिषद ने इस पर यह बैठक बुलाई है। इससे दीपावली के दिन को लेकर स्पष्ट एक निर्णय आमजन तक जा सके। दीपावली की तारीख पर निर्णय करने के लिए प्रमुख ज्योतिषाचार्य, धर्मशास्त्री और संस्कृत विद्वान जयपुर के केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय पहुंचे। सभी शास्त्र अनुसार तारीख को लेकर विचार विमर्श करेंगे। बैठक जयपुर के वयोवृद्ध ज्योतिषाचार्य और महाराजा संस्कृत कॉलेज के पूर्व प्राचार्य रामपाल शास्त्री की अध्यक्षता में हो रही है। इस धर्मसभा में विभिन्न ज्योतिषीय गणनाओं, पंचांगों और शास्त्रीय प्रमाणों के आधार पर गहन चर्चा की जाएगी। सभा का उद्देश्य एक सर्वसम्मत निर्णय करके समाज में व्याप्त संशय को दूर करना है, ताकि पूरे देश में दीपावली पर्व एक साथ शुभ मुहूर्त में मनाया जा सके। 31 अक्टूबर को दीपावली मनाने के तर्क जगतगुरु रामानंदाचार्य राजस्थान संस्कृत विश्वविद्यालय के कुलपति प्रो रामसेवक दुबे कहते हैं, दीपावली को लेकर मतभेद पंचांगों की स्थितियों को लेकर है। पंचांगों के अनुसार मुख्य रूप से अमावस्या कब होगी, इस पर दीपावली का त्योहार निर्भर करता है। 31 अक्टूबर की शाम चार बजे के बाद सायंकाल अमावस्या मिल रही है और इस दिन पूरी रात अमावस्या तिथि है। गृहस्थों और तंत्र साधना वालों को 31 अक्टूबर को प्रदोष काल में अमावस्या मिल रही है। इस तर्क के आधार पर 31 अक्टूबर को दीपावली मनाने की बात कही जा रही है। 1 नवंबर को दीपावली मनाने के तर्क एक तर्क ये भी है कि दीपावली प्रदोष काल का पूजन है। प्राय पर्व में उदया तिथि और सायंकाल में कौन सी तिथि रहेगी, इसे देखकर विचार करते हैं। ऐसे में 1 नवंबर को दोनों समय में अमावस्या की तिथि मिल रही है। इसी दिन शाम छह बजकर कुछ मिनट तक अमावस्या मिल रही है, यानी उदयकाल से लेकर सायंकाल तक अमावस्या तिथि है। जयपुर के गोविंद देव जी समेत अन्य प्रमुख मंदिरों में 31 अक्टूबर को दीपावली मनाई जाएगी। वहीं अयोध्या में 1 नवंबर को दीप पर्व मनाया जाएगा।